तो आपने कभी सोचा है कि आपके कैमरा, आपके फ़ोन में जो कैमरा है, आपका जो डीएसएलआर कैमरा है, उसकी वीडियो क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं होती, लेकिन अगर आप उससे स्टिल इमेजेस या पिक्चर्स क्लिक करते हैं तो उसकी क्वालिटी बहुत अच्छी होती है। ऐसा क्यों होता है, कभी आपने सोचा है क्या? आज मैं बात करने वाला हूं इसी चीज के बारे में कि आपके कैमरा की Image Quality अच्छी क्यों है लेकिन वीडियो क्वालिटी इतनी अच्छी क्यों नहीं है। सबसे पहले हम ये समझते हैं कि वीडियो का मतलब क्या होता है। कैसा सिली क्वेश्चन है, बट हाँ, इसको सोचने की जरूरत है। वीडियो का मतलब है बहुत सारी स्टिल इमेजेस एक पर्टिकुलर टाइम में। लाइक आप बोलते हैं ना 30 fps की वीडियो, इसका मतलब क्या होता है? मतलब 30 फ्रेम्स पर सेकेंड। आपका कैमरा 30 इमेजेस यानी 30 पिक्चर्स क्लिक कर रहा है सिर्फ एक सेकंड में। तो इसमें कितनी प्रोसेसिंग पावर लगेगी, इसका साइज कितना ज्यादा होगा और ओवरऑल कैमरा को कितना ज्यादा काम करना पड़ रहा है, आपको अंदाजा लग गया होगा। वहीं बात करें जो इमेज की, तो एक सेकंड में आप इमेज क्लिक कर रहे हैं तो वो सिर्फ एक इमेज क्लिक कर रहा है, तो आपके कैमरा का जो प्रोसेसर है उसको ज्यादा काम करना पड़ रहा है। और क्योंकि एक सेकंड में बहुत सारी पिक्चर्स क्लिक करनी है उसको, तो वहां पर कंप्रेशन भी काम कर रहा है। कंप्रेशन काम करता है तो जो इमेज की क्वालिटी होती है वो ऑटोमेटिकली कम हो जाती है। आप किसी भी मल्टीमीडिया कंटेंट को अगर कंप्रेस कर रहे हैं तो उसमें काफी उसकी जो क्वालिटी है वो कम हो जाती है। इसमें भी एक्सेप्शंस हैं, वो लॉसलेस है, लॉसी है, या वो अलग डिपेंड करता है। बट ये जितनी भी नॉर्मल वीडियो फाइल्स आप देखते हैं जो भी कैमराज में काम करती हैं, उसमें कंप्रेशन हो रहा होता है। अब अगेन इसमें भी एक्सेप्शंस हैं, ऐसे कैमराज भी होते हैं जो बिल्कुल भी कंप्रेशन नहीं करते, लेकिन वो हाई एंड के कैमराज होते हैं, उनकी जो वीडियो फाइल होती है उसका साइज कई जीबी में होता है, 10-10 20-20 जीबी की वीडियो फाइल्स होती है नॉर्मल नॉर्मल। लेकिन नॉर्मली घर में शूट करने के लिए आपको 20 जीबी की वीडियो फाइल बनाने की कोई जरूरत नहीं है और आप थोड़ी सी क्वालिटी में भी कंप्रोमाइज कर सकते हैं, इसीलिए जो वीडियो क्वालिटी होती है वो कम होती है। अब इसके पीछे एक और कारण होता है कि जो कैमरा का जो प्रोसेसर होता है वो इतना स्ट्रांग नहीं होता कि इतनी हाई डेफिनेशन की इमेजेस फ्रेम्स को 30 फ्रेम्स को पर सेकंड में प्रोसेस कर पाए। और आपने देखा होगा कि जब आप अपने कैमरा के FPS बढ़ाते हैं, लाइक 60 FPS करते हैं, तो जो इमेज की क्वालिटी होती है वो थोड़ी और कम हो जाती है और उसमें और ज़्यादा लाइट्स की ज़रूरत पड़ती है। अगर आपने डीएसएलआर इस्तेमाल किया होगा या अपने फ़ोन में अगर 60 FPS की वीडियो शूट की होगी तो आपने ये चीज़ नोटिस की होगी कि जो वीडियो क्वालिटी होती है दिखने वाली, मैं फ्रेम्स और मूवमेंट की बात नहीं कर रहा हूँ, वो 60 FPS में थोड़ी सी कम हो जाती है क्योंकि प्रोसेसर को ज़्यादा काम करना पड़ रहा है, उसको एक सेकंड में 60 फ्रेम्स लेने पड़ रहे हैं, तो, तो जो इमेज की क्वालिटी है वो थोड़ी कम हो जाती है क्योंकि प्रोसेसिंग पावर तो कॉन्स्टेंट है ना। आप Image Quality और इन सब के साथ खेल रहे हैं लेकिन प्रोसेसर तो सेम ही है ना। इसीलिए आपके फ़ोन में भी जब आप वीडियो लेते हैं तो उसकी क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं होती है। अगर आप किसी वीडियो से भी स्क्रीनशॉट लेते हैं, पिक्चर बनाते हैं, ऐसा कई लोग करते हैं कि पहले वीडियो ले लेते हैं उसी में से स्क्रीनशॉट लेके पिक्चर बना लेते हैं, तो उस पिक्चर की क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं होती जितने की आप स्टिल इमेजेस की होती है। I hope आपको पता चल गया होगा कि आपकी वीडियो की क्वालिटी इतनी अच्छी क्यों नहीं है और आपके फोटोज की क्वालिटी इतनी अच्छी क्यों है। और ये सारी चीजें हर कैमरा पर काम करती है, ऑलमोस्ट डीएसएलआर कैमरा हो, पॉइंट एंड शूट हो या आपका मोबाइल फोन का कैमरा हो। अब आपको आंसर मिल गया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और इथिकल HACKING में इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइनटी नाइन रुपीज के तीन इथिकल HACKING COURSES हैं जो कि आसान भाषा में आपको इथिकल HACKING सिखा देंगे। हिंदी लैंग्वेज में आप HACKING सीख सकते हैं।
डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें और मुझे फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पे फॉलो करें। सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएँगे। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.